नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि अलपैन टैबलेट का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है, अलपैन टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और अलपैन टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे कि अलपैन टैबलेट को लेते समय क्या क्या सावधानिया रखनी चाहिए, अलपैन एक ब्रैंड नेम है, अलपैन टैबलेट के अंदर सौल्ट कमपोजिशन पैंटो प्राजोल 40 Mg होता है, अलपैन टैबलेट पेट में उत्पन होने वाले एसिड की मात्रा को कम करती है, अलपैन टैबलेट का उप्योग पेट में जलन होने पर, पेट में गैस बनने पर, बधजमी होने पर, खटी दकारे आने पर, सीने में जलन होने पर और पेट में अलसर होने पर अलपैन टैबलेट का उप्योग किया जाता है, Alpen Tablet को Dr. Antibiotic दवाओं या अन्य दवाओं के साथ दवाओं की वज़़ से होने वाले side effects को कम करने के लिए भी लेने की सलाह दे सकता है जैसे दर्थ को कम करने के लिए उप्योग की जाने वाली दवाओं की वज़़ से पेट में जलन, पेट में दर्थ या पेट में अलसर हो सकती है इसलिए इन side effects को रोकने के लिए भी आपका Dr. Alpen Tablet को दर्थ की दवाओं के साथ लेने की सलाह दे सकता है ज्यादातर अंटिबायोटिक दवाओं के सामान्य side effects में उल्ती आना, उल्ती आने का मन होना और पेट में गैस बन सकती है इसलिए अंटिबायोटिक दवाओं की वज़़ से ये side effects ना हो इसलिए आपका Dr. Alpen Tablet को एंटिबायोटिक दवाओं के साथ भी लेने की सलाह दे सकता है इसके अलावा Alpen Tablet का उप्योग कुछ medical conditions जैसे gastric ulcer, acid reflux और Jolinger-Ellison syndrome को treat करने के लिए भी Alpen Tablet का उप्योग किया जाता है Jolinger-Ellison syndrome एक ऐसी स्थिती है जिसमें पेट में acid का उत्पादन बहुत अधिक होता है अब हम डिसकस करेंगे की Alpen Tablet की वज़़ से क्या side effects हो सकते हैं वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में Alpen Tablet की वज़़़ से कोई side effects नहीं होते हैं लेकिन कुछ पसेंट व्यक्तियों में Alpen Tablet की वज़़ से कुछ सामान्य side effects हो सकते हैं जैसे पेट में दर्ध होना, पेट से गैस निकलना, मुँ में सूखापन होना, सिरदर्ध होना, शरीर की मासपेसियों या जोडों में दर्ध होना, चक्कर आना वदस्थ होने की समस्या हो सकती है इसके अलावा Alpen Tablet की वज़़ से कुछ व्यक्तियों में कब्स की समस्या भी हो सकती है लंबे समय तक Alpen Tablet का सेवन करने से यानि कई महीनों या कई सालों तक Alpen Tablet को लेने से शरीर में विटामिन C, विटामिन B12, कैलशियम, आइरन और मैगनेशियम की कमी हो सकती है इसलिए डॉक्तर की सला के बिना Alpen Tablet को दो सब्ता से अधिक नहीं लेना चाहिए लंबे समय तक या दिन में कई बार Alpen Tablet को लेने से औस्टियो पोरोसिस होने का जोखिम अधिक हो जाता है औस्टियो पोरोसिस होने पर शरीर की हड्या बहुत ही कमजोर वा अंदर से खोखली हो जाती है Alpen Tablet की वज़े से औस्टियो पोरोसिस तभी होता है जब Alpen Tablet का सेवन लगातार एक साल या उससे अधिक समय के लिए किया जाए अगर आप दिन में कई बार या लंबे समय से Alpen Tablet को ले रहे हैं तो आपको कैल्शियम और विटामिन D के सप्लिमेंट्स डॉक्तर की सलाह के अनुसार लेते रहना चाहिए ताकि ऑस्टियो पोरोसिस होने के जोखिम को कम किया जा सके या आपको कैल्शियम से भरपूर खाद्य पदार्थों का सेवन भरपूर मात्रा में करना चाहिए और विटामिन D के लिए हर रोज 10 से लेकर 15 मिनिट सुबह की धूप में बैठना चाहिए दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपिया वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले अब हम डिसकस करेंगे की अलपैन टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेर होता है आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के व्यक्तियों को डॉक्तर अलपैन 40 MG टैबलेट को दिन में एक बार और सुबह खाली पेट लेने की सलाह देते हैं अलपैन टैबलेट को खाना खाने से कम से कम एक घंटे पहले लेना चाहिए अलपैन टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है इसलिए आपको अलपैन टैबलेट को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए प्रेगनेंट महिलाओं के लिए अलपैन टैबलेट का सेवन करना रेकमेंडेड नहीं है लेकिन ज्यादा जरूरत पढ़ने पर डॉक्टर प्रेगनेंट महिलाओं को अलपैन टैबलेट को लेने की सलाह दे सकता है और सतन्पान करा रही महिलाओं में alpen tablet मां के दूध के जरीए बच्चे तक पहुँँ सकती है और दूध पीने वाले बच्चे में side effects पैदा कर सकती है इसलिए सतन्पान करा रही महिलाओं के लिए alpen tablet का सेवन करना recommended नहीं है वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद